Good afternoon friends, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल selection mentor पे। मैं हिमांशु उपाध्याय। जैसा कि लास्ट क्लास में आपने देखा था, हमने पर्सनल computer के कुछ क्वेश्चंस किए थे जो इम्पोर्टेंट थे थोड़े बहुत। आज हम एक नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं। जैसा कि मैंने लास्ट क्लास में आपको बता भी दिया था, हम नया टॉपिक जो स्टार्ट करने वाले हैं that is internet. ठीक है, इंटरनेट काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है यदि मैं computer क्लास की बात करता हूं तो, क्योंकि इंटरनेट टॉपिक के बिना आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाओगे यदि इंटरनेट में कोई भी क्वेश्चन आपके सामने आता है तो। क्योंकि इंटरनेट इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे टॉपिक ऐसे हैं जो नेटवर्किंग के भी आते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कुछ क्वेश्चन जो भी चीज़ें बीच में आएंगी मैं आपको बताता जाऊँगा जैसे जैसे वो आती जाएंगी। सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। A word on a web page, एक वर्ड जो कि वेब पेज पे होता है, which open other document when click on it। ये मेरे हिसाब से सबको पता होना चाहिए कि जब भी आप देखते होगे computer, जब भी आप ओपन करते हो तो computer ओपन computer में जब भी आप वेब पेज ओपन करते हो या फिर कोई वेबसाइट खोलते हो तो कई बार आपने देखा होगा कि उस वेबसाइट के नीचे इस तरीके से लाइन बनी आती है, है ना, बनी आती है, और वो जो वर्ड होता है उसका कलर अलग होता है। जैसे ही उस पर आप कर्सर लेके जाते हो उसका कलर चेंज हो जाता है, और जैसे ही उस पर आप राइट लेफ्ट क्लिक करते हो माउस का, वैसे ही तुरंत नहीं उस पर उससे रिलेटेड जो जो भी वेबसाइट होती है, जो वेब पेज होता है या जो जो भी डॉक्यूमेंट होता है वो ओपन हो जाता है। ठीक है, ये वही चीज़ बोल रहा है। क्या बोल रहा है? A word on a web page which opens other document when click on it is a hyperlink. उसको क्या कहा जाता है? हाइपरलिंक कहा जाता है, क्योंकि हाइपरलिंक ही एक ऐसी चीज है जो एक वेब पेज को दूसरे से जोड़ती है। अगर आपने एच टी एम एल पढ़ा हो थोड़ा सा, अगर आपने थोड़ा बहुत भी एच टी एम एल पढ़ा होगा तो एच टी एम एल में आपने देखा होगा मार्कअप लैंग्वेज, जिसको हम बोलते हैं हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, तो आपने देखा होगा एच टी एम एल के अंदर, उसके अंदर आपको बताया जाता है कि क्या काम करता है हाइपरलिंक। हाइपरलिंक अगर दो वेब पेजेस हैं वेब पेजेस हैं तो उन्हें आपस में लिंक करने का काम करता है। यदि पहले वेब पेज में दूसरे वेब पेज का लिंक डाल दिया जाए और पहले वेब पेज में क्लिक करें उस लिंक के ऊपर तो दूसरा वेब पेज ऑटोमेटिकली खुल जाता है। ठीक है, तो web page, a word on a web page which open other document when click on a on it is a hyperlink. चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट, इंटरनेट क्या बोला है? अच्छा, एक यू आर एल होता है, आपको यू आर एल पता होना चाहिए। यू आर एल सबको मेरे हिसाब से पता होगा। जब भी आप एक वेब पेज ओपन करते हो तो यहाँ ऊपर एक बड़ा सा बॉक्स आता है, ठीक है, जिसके अंदर H T T P S लिखते हो आप, ध्यान है, कॉलन लगा के डबल स्लैश लगाते हो, ये इसको क्या बोलते हैं? इसको यू आर एल बोलते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट बोल रहा है internet banking means. Internet banking का क्या मतलब होता है? मेरे हिसाब से सबको पता होगा। इंटरनेट बैंकिंग का मीन्स होता है meeting of banks on internet. बिल्कुल नहीं, banking from internet, it is called internet banking. जैसे आप नेट बैंकिंग करते हो, मोबाइल बैंकिंग करते हो, ठीक है, पैसा ट्रांसफर करते हो, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं? इंटरनेट बैंकिंग के अंदर आती हैं। यहाँ तक क्लियर है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्या दिया हुआ हमें, नेक्स्ट दिया हुआ है which of the following is example of continuity. अच्छा, कंटिन्यूटी का एग्जांपल कौन है, उसने ये हमसे पूछा है। तो देखिए कंटिन्यूटी का एग्जांपल क्या होगा ये हम जरा चेक कर लेते हैं। कंटिन्यूटी के एग्जांपल में इसने दिया है floppy disk. Floppy disk continuity का एग्जाम्पल नहीं है, ठीक है। हाँ, ये बोल सकते हैं कि इसके अंदर जो हमारे पास में मैग्नेटिक टेप लगी रहती है, उस मैग्नेटिक टेप का जो भी कंटेंट होता है वो सीरियल वाइज फॉलो करता है, लेकिन उसको कंटिन्यूटी नहीं कहेंगे, ठीक है। पावर कॉर्ड भी गलत, डेटा भी गलत। इंटरनेट एक ऐसी चीज है जो कि एग्जाम्पल होती है कंटिन्यूटी की, ठीक है। इंटरनेट किसकी किसका एग्जाम्पल होती है, इंटरनेट एग्जाम्पल है कंटिन्यूटी का एग्जाम्पल होता है इंटरनेट। क्यों? क्योंकि इसमें जो डेटा पैकेट्स ट्रांसफर होते हैं, हमेशा ध्यान रखना इंटरनेट में डेटा के पैकेट्स ट्रांसफर होते हैं और उन्हीं की कंटिन्यूटी से इंटरनेट बनता है, ठीक है। जब ये एक जगह से दूसरी जगह पे जाते हैं कंटिन्यूटी के साथ, तभी इंटरनेट सर्वर से आपके computer में या फिर पीसी में पहुंच पाता है, ठीक है। बात क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं। When sending an email the dash line describe the content of the message. पता होगा आपको, जब भी कोई ईमेल हम लिखते हैं तो ये बताने के लिए सामने वाले को, उसके ईमेल खोलने से पहले उसके सामने उसको ये बताने के लिए कि ये ईमेल जो मैंने भेजा है ये किस रिगार्डिंग भेजा है, मैं किस चीज़ का यूज़ करता हूँ, उसको सब्जेक्ट बताता हूँ मैं। तो आंसर क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट। I think मेरे हिसाब से ईमेल का फॉर्मेट सबको पता होगा। ईमेल का फॉर्मेट किस तरीके से होता है, अगर ये एक ईमेल का आपने कंपोज मेल करके ऑप्शन होता है उसके अंदर, मेल के अंदर, वो अगर ओपन किया है तो सबसे ऊपर लिखा होता है आपका एड्रेस, ठीक है, जिस मेल आईडी से आप भेज रहे होते हो, फ्रॉम जिसको बोलते हैं। दूसरा लिखा होता है टू का एड्रेस, जिसको आप भेज रहे हो, ये वही वाला टू है। तीसरा होता है अगर आप सीसी में किसी को लेते हो, कार्बन कॉपी, मतलब आपने किसी को भेजा और किसी को रेफरेंस में रखते हुए भेजा तो उसको भी ये बात पता चलनी चाहिए, तो आप क्या बोलते हो उसको, सीसी बोलते हो, ठीक है, सीसी। चौथा आता है उसके अंदर सब्जेक्ट का ऑप्शन और पांचवा उसके अंदर आता है डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन। इस तरीके से मेल कंप्लीटली चलता है। तो मेल के बारे में बताने के लिए हम किसका यूज करते हैं, सब्जेक्ट का यूज करते हैं। यहां तक बात क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Dash is a device which uses for data transmission through telecommunication line. Telecommunication line के थ्रू डेटा ट्रांसमिशन करने के लिए कौन सी डिवाइस का इस्तेमाल किया जाता है? लास्ट क्लास में भी मैंने बताया था, मॉडेम। मॉडेम के थ्रू हम क्या करते हैं, डेटा ट्रांसमिशन का काम करते हैं टेलीकम्युनिकेशन लाइन के थ्रू। मॉडेम लगा रहता है आपके, पहले लैंडलाइन हुआ करते थे घर में, तो एक वायर हुआ करता था जिसके आगे एक पिन शेप में ऐसा कनेक्टर लगा रहता था, उसको फ़ोन में लगाते थे तो फ़ोन काम करने लगता था। यही कनेक्टर जो होता है जब हम इसको मॉडेम में लगा देते हैं और मॉडेम से एक वायर निकलता है, उसको जब हम अपने computer में लगा देते हैं तो नेट चलता है। क्यों? क्योंकि डायरेक्ट अगर आप इस वायर को लगाओगे, आजकल ऐसे वायर भी आ रहे हैं जिसको आप डायरेक्ट लगाओगे तो भी डेटा ट्रांसमिट हो जाएगा, लेकिन पहले मॉडेम की नीड होती थी।
क्यों? क्योंकि ये जो लाइन पहले आया करती थी वो सिंगल ट्रांसमिशन लाइन हुआ करती थी, मतलब ये डेटा ट्रेवल नहीं करवा सकती थी, ठीक है। इसमें सिग्नल ही आते थे, एनालॉग सिग्नल, उसको ये मॉडेम कन्वर्ट करता था डिजिटल में, तब जाके आप computer में चला पाते थे। तो ठीक है, तो मॉडेम क्या करता है, मॉडेम डेटा ट्रांसफर के लिए काम करता है जब टेली कम्युनिकेशन लाइन आती है, देखो लिखा हुआ है ना टेली कम्युनिकेशन लाइन के लिए। आगे चलते हैं, specialised program that assist users in locating information on the web are called. ठीक है, स्पेशलाइज्ड प्रोग्राम वो कौन सा है जो कि असिस्ट करता है यूजर को in locating information on the web. Web पे किसी भी चीज को ढूंढने के लिए कौन जिम्मेदार है, मतलब किसका इस्तेमाल हम करते हैं, तो सर्च इंजन का इस्तेमाल करते हैं। किसका इस्तेमाल करते हैं? Search engine. Search engine ही है जिसके थ्रू हम लोकेटिंग इंफॉर्मेशन का वेब वेब ब्राउजर पे पता लगा सकते हैं। अच्छा, वेब ब्राउजर क्या होता है? वेब ब्राउजर होता है जिसके अंदर हम नेट चला सकते हैं, वो वाला सॉफ्टवेयर, वो सॉफ्टवेयर जिसके थ्रू हम नेट चला सकते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? वेब ब्राउजर बोलते हैं। जैसे इंटरनेट एक्सप्लोरर, ठीक है, क्रोम, ठीक है, तो और मैक का जो आता है, तो ये सारी चीज़ें जो होती है वेब ब्राउजर कहलाती है। और सर्च इंजन क्या होता है? वेब ब्राउजर के अंदर जाके कोई भी सर्च इंजन, अब या उसको याहू ले लो, चाहे आप उसको गूगल ले लो, चाहे बिंग ले लो, ये सब क्या है? ये सब आपके पास में सर्च इंजन है, जिसमें से मोस्ट पॉपुलर कौन सा है? गूगल। नेक्स्ट आते हैं अनसॉलिसिटेड, मतलब अनवांटेड। अनसॉलिसिटेड का मतलब होता है अनवांटेड ईमेल कहाँ जाते हैं। जब भी हम चाहते हैं कि यार ये इस तरीके के एडवर्टीजमेंट ना आए, फेसबुक के नोटिफिकेशन ना आए, ये सब चीज़ें ना आए, तो हम उस डेटा को, उस ईमेल को, इस तरीके के ईमेल को कहाँ भेजना पसंद करते हैं? अनसॉलिसिटेड ईमेल पोर्शन में। और अनसॉलिसिटेड ईमेल पोर्शन कहलाता है स्पैम। आपने देखा होगा जो भी अनवांटेड मेल्स होते हैं वो कहाँ जाएंगे? स्पैम में जाएंगे, ठीक है, उसको क्या बोला जाता है? स्पैम बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दिया हुआ है, a code of web page has been written by using. Web page का कोड किसके थ्रू लिखा जाता है? तो हमेशा ध्यान रखना, अभी मैंने आपको पहले क्वेश्चन में भी बताया था, केवल एक ही ऐसा प्रोग्राम है जिसके थ्रू आप वेब पेज का कोड लिख सकते हो, that is H T T P sorry H T M L. क्या बोलते हैं उसको हम? H T M L, hyper text markup language, बताया था अभी ऊपर मैंने, ठीक है। ये भी एक तरह की लैंग्वेज है, hyper text markup markup language, जिसके थ्रू वेब पेज की कोडिंग लिखी जाती है, ठीक है। और वेब पेज की कोडिंग में केवल हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज का इस्तेमाल नहीं होता। जब आप कोई भी वेब पेज बनाते हो या वेबसाइट बनाते हो तो उसमें दो तीन चीज़ों का कॉम्बिनेशन होता है। एक तो एच टी एम एल काम आती है उसमें, एक सी एस एस काम आती है, ठीक है, जो कि क्या करती है, एच टी एम एल तो बेसिक कोडिंग का काम करती है, जो भी आप फॉर्म वगैरह खोलते हो, जो भी चीज़ें खोलते हो। सी एस एस उसकी ग्राफिकिंग का काम, ग्राफिक बनाने का काम करती है, उसको अच्छा बनाने, सुंदर बनाने का काम कौन करता है? सी एस एस करता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं।
नेक्स्ट बोला जा रहा है small application program which runs on website, ठीक है, and so that forms completed correctly to provide animation is called as. ठीक है, ये एक अच्छा क्वेश्चन है। क्या बोला जा रहा है यहाँ पे कि स्मॉल एप्लीकेशन प्रोग्राम वो कौन सा है जो कि वेबसाइट पे जब हम चलाते हैं and so that form completed correctly, ठीक है, ऑफ प्रोवाइडिंग एनिमेशन, मतलब वो क्या करता है, हमें एनिमेशन प्रोवाइड कराने का काम करता है। उसको क्या बोलते हैं, उसको बोला जाता है फ्लास्क। क्या बोलते हैं उसको, फ्लास्क बोलते हैं। तो ये एक स्मॉल प्रोग्राम होता है जो कि प्रोवाइड कराता है एनिमेशन, और ये किसके ऊपर ही चलता है, ये चलता है वेब पेज के ऊपर ही चलता है। ठीक है, एक आपने देखा होगा एपलेट्स होते हैं, लेकिन ये एपलेट्स हमारे काम के नहीं है, क्योंकि एपलेट्स क्या करते हैं, किसी भी एनर्जी को डेटा फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। इनका इस्तेमाल जावा में किया जाता है। ठीक है, ये हमारे काम का नहीं है। तो यहाँ आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा फ्लास्क। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। जब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन के रखा है हमें, when pointer points dash then pointer appear like a hand. जब पॉइंटर किसके ऊपर पॉइंट करे कि पॉइंटर एक हैंड की तरह काम करे। हैंड की तरह मतलब कुछ इस तरीके से उंगलियां बनी हुई दिखेंगी हमें और एक अंगूठा दिखाई देगा इस तरीके से। तो इस तरीके से काम कब करता है, जब किसी ग्रामेटिकल एरर की, सॉरी जब किसी हाइपरलिंक की बात की जाती है। जब किसी हाइपरलिंक की बात की जाती है तब वो एक हैंड की तरह काम करता है। बात समझ में आ गई। हाइपरलिंक अभी अभी हमने पढ़ा था क्या होता है हाइपरलिंक। हाइपरलिंक होता है जब आप एक वेबसाइट से दूसरी वेबसाइट पे जाते हैं तो उसके लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं, हाइपरलिंक का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ तक मेरे हिसाब से आपको बात क्लियर हो गई होगी। क्लियर है? चलिए फिर आगे चलते हैं। नेक्स्ट दिया हुआ है what is an email attachment. Email attachment क्या होता है? तो ईमेल अटैचमेंट क्या होता है, जब भी हमें कोई फाइल या कोई डॉक्यूमेंट या फिर कोई भी म्यूजिक हुआ, कुछ भी हुआ, जब हमें भेजना होता है मेल के थ्रू, तो हम उसको क्या करते हैं, अपने मेल के साथ अटैच कर देते हैं। अटैच के लिए एक ऐसी पिन बनी हुई आती है, देखो इस तरीके की पिन बनी हुई आती है। जब भी आप कोई डॉक्यूमेंट अटैच करना चाहते हो ना तो नीचे ऐसी पिन बनी आती है, उस पर आप क्लिक करोगे तो जो भी फाइल आप अटैच करना चाहते हो वो अटैच कर पाओगे। ठीक है, तो what is an email attachment. Email attachment क्या होता है? तो ईमेल अटैचमेंट क्या होता है, अ रिसिप्ट सेंडर बाय नहीं, a separate document from another program send along with email message. समझ में आ गई? चलिए फिर नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट uh, हमें कह रहा है the first political party of India which created its own website on internet. पहली कौन सी पार्टी थी जिसने अपना खुद का इंटरनेट uh, अपनी वेबसाइट बनाई थी इंटरनेट पे? तो वो थी भारतीय जनता पार्टी। कौन सी थी? बी जे पी। भारतीय जनता पार्टी ने सबसे पहली अपनी खुद की वेबसाइट क्रिएट करी थी। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, which state of India first available the telephone dictionary on internet? कौन से कौन सा स्टेट है इंडिया का जिस जिसने टेलीफोन डिक्शनरी इंटरनेट पर अवेलेबल कराई है? तो वो स्टेट का नाम क्या है? उस स्टेट का नाम है सिक्किम। ठीक है, ये थोड़े करंट अफेयर के क्वेश्चन है, ये हमारे लिए इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी ठीक है, इसमें आ गए हैं तो हम इनको सॉल्व कर लेते हैं। Which of the following must be contains in the contain in a U R L? U R L के अंदर क्या रहता है? तो U R L के अंदर क्या चीज रहती है? देखो U R L होता क्या मैं आपको बता चुका हूँ, U R L का शेप मैंने आपको बता दिया था। तो U R L के अंदर क्या लिखा रहता है? एक तो डब्ल्यू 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 डॉट ये होता ही है, ठीक है। एक होता है the unique registered domain name. आपने गोडैडी का नाम सुना है? तो गोडैडी क्या काम करता है? डोमेन बेचता है। डोमेन क्या होते हैं कि आपको किस नाम की वेबसाइट बनानी है, that is domain. क्या नाम रखना चाहते हो अपनी वेबसाइट का, that is domain. और प्रोटोकॉल आइडेंटिफायर होता है एच टी टी पी, कि सिक्योर प्रोटोकॉल यूज करना है कि रिस्क वाला प्रोटोकॉल जिसमें एस नहीं होता वो यूज करना है। तो किसका कॉम्बिनेशन होता है यू आर एल? मैंने आपको बताया था एच टी, सपोज मैं एक वेबसाइट का नाम लिखता हूँ H T T P S colon double slash W W W लिखते हैं, तो ये W W dot unique domain आ गया, तो डॉट करके मैंने लिख दिया गूगल डॉट कॉम। तो ये पूरा क्या हो गया मेरा एक यू आर एल हो गया। तो क्या क्या होता है इसके अंदर, ये सारी चीजें इसके अंदर ऑलरेडी मौजूद होती हैं, ठीक है। यूनिवर्सल रिमोट लोकेटर बोलते हैं इसको, अगर मैं गलत नहीं हूं तो इसकी फुल फॉर्म होती है यूनिवर्सल रिमोट लोकेटर, ठीक है। फिर भी एक बार चेक कर लेना, हो सकता है मैं गलत हूं। नेक्स्ट आते हैं who runs internet, कौन इंटरनेट चलाता है? Who runs internet, तो इंटरनेट कौन चलाता है? That is none of these, इनमें से कोई भी नहीं है जो इंटरनेट चलाता है, ठीक है। Who runs internet, तो इंटरनेट कौन चलाता है? इनमें से कोई भी नहीं। वैसे अगर मैं बात करूं तो एक ये होता जरूर होता है जो इंटरनेट चलाता नहीं है, लेकिन हाँ इंटरनेट से रिलेटेड पॉलिसीज जरूर ये बनाता है। इसको क्या बोलते हैं? इंटरनेट इंजीनियरिंग, ठीक है, इंटरनेट इंजीनियरिंग। इसी तरीके से कुछ टी और एफ भी होता है, force, task force, sorry internet engineering task force इसका पूरा नाम होता है। तो ये क्या होता है? इंटरनेट से रिलेटेड पॉलिसीज जरूर बनाता है। नेक्स्ट आते हैं तो who run internet, इसको आप बोल सकते हो इंटरनेट कौन चलाता है? I S P, ठीक है, I S P या इंटरनेट चलाने के काम आता है, ठीक है। मतलब ये जो इंटरनेट प्रोवाइडर होते हैं आपके, जितने भी नेटवर्क प्रोवाइडर होते हैं वो ही आपके इंटरनेट चलाने का काम करते हैं। आगे चलते हैं, next, dash is a device, dash is a device that connect two or more network. कौन सी डिवाइस है जो दो और दो से ज़्यादा नेटवर्क को कनेक्ट करने का काम करती है? That is gateway. आपने कई बार सुना होगा कि जब भी आप क्या करते हैं, जब भी आप एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो आपकी रोमिंग स्टार्ट हो जाती है। और कई बार जैसे आपने वोडाफोन की सिम ले रखी है तो वो वोडाफोन की सिम का सिग्नल दूसरे स्टेट में जाकर के जियो में कन्वर्ट हो जाता है।
तो ये क्या है, दो स्टेट के बीच में आपने गेटवे लगाया हुआ है जो दो स्टेट को जोड़ने का काम करता है, दो नेटवर्क्स को जोड़ जोड़ने का काम करता है, उसे क्या बोलते हैं, गेटवे बोलते हैं। जो परमिशन देता है कि अगर मैं दूसरे स्टेट में जाता भी हूं तो भी मेरी सिम बंद ना हो, चलती रहे, that is called gateway. Next next क्या कह रहा है हमें, नेक्स्ट कह रहा है dash uses H T T P. कौन जो है वो यूज करता है एच टी टी पी? तो H T T P use कौन करता है, web page. Web page H T T P use करता है, <coughs> ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, W W W uses dash protocol. ये कौन सा प्रोटोकॉल यूज करता है? तो ये यूज करता है एच टी टी पी। अभी वही सेम चीज आ गई, W W W world wide web, W W W world wide web को क्या यूज करता है, H T T P protocol use करता है। और वेब पेज की भी क्या यूज करता है, H T T P protocol use करता है। चलिए, क्योंकि वेब पेज की स्टार्टिंग हमेशा इससे ही होगी, डब्ल्यू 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 से। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं नाइनटीन क्वेश्चन की, तो नाइनटीन क्वेश्चन कह रहा है website is a collection of. Website किस किस चीज का कलेक्शन होती है? तो वेबसाइट कलेक्शन होती है H T M L documents का। जब तक एच टी एम एल के अलग अलग पेजेस या डॉक्यूमेंट्स नहीं जुड़ेंगे तब तक एक वेबसाइट नहीं बनेगी। बात क्लियर है यहाँ तक? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, लॉक की पढ़ चुके हैं, ध्यान है ना आपको लॉक की क्या काम करती है। चलिए आगे आते हैं। और website website's main page is called as, क्या कहते हैं हम, होम पेज। क्या कहते हैं, वेबसाइट की जो मेन मेन पेज होता है, जो सबसे पहले वेबसाइट में खुलता है, उसको क्या कहा जाता है, होम पेज कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, Which of the following can not be a part of the email address. Email address का पार्ट क्या नहीं होता है? तो ईमेल एड्रेस का पार्ट देखो डॉट होता है, लिखते हैं हमने डॉट कॉम लिखते हैं, ठीक है, एट the rate होता है, ठीक है, अंडरस्कोर भी हो सकता है, ठीक है, लेकिन स्पेस कभी नहीं छोड़ सकते आप। वेबसाइट जब भी आप वो अपनी ईमेल आईडी बनाओगे तो आप जब भी अगर आप स्पेस डाल करके करोगे तो वो मना कर देगा, रिजेक्ट कर देगा कि आप स्पेस डाल के कभी नहीं बना सकते, बाकी आप कुछ भी डाल सकते हो। अगर मेरा नाम हिमांशु उपाध्याय है तो मैं आराम से बना सकता हूँ Himanshu underscore Upadhyay at the rate Gmail dot com, लेकिन मैं हिमांशु उपाध्याय के बीच में स्पेस नहीं दे सकता। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, for document exchange on network which of the following is not necessary. अगर मुझे नेटवर्क पे अपने डॉक्यूमेंट को एक्सचेंज करना है तो इनमें से मुझे किस चीज़ की ज़रूरत नहीं है? टेलीफोन लाइन की ज़रूरत है क्योंकि मुझे इंटरनेट पे करना है, कनेक्टर की ज़रूरत है क्योंकि इंटरनेट से कनेक्ट होने के लिए कनेक्टर चाहिए, सैटेलाइट की ज़रूरत है क्योंकि सैटेलाइट के बिना भी मैं काम नहीं कर सकता क्योंकि इंटरनेट का कनेक्शन वहीं के थ्रू आता है एक जगह से दूसरी जगह, लेकिन फ्लॉपी की ज़रूरत नहीं है अगर मुझे इंटरनेट पे करना है तो। क्लियर है? नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट कह रहा है हमें it helps to connect a computer from internet. कौन कनेक्ट करता है इंटरनेट से कनेक्ट करने के लिए, कौन हमारी हेल्प करता है या computer की हेल्प करता है? तो हमने क्या कहा था, browser is a software that connect computer and user.
to each other, ठीक है, या फिर ये कह सकते हैं that connect computer to the internet, ठीक है, जो computer को इंटरनेट से कनेक्ट करता है वैसा सॉफ्टवेयर कौन सा है, that is a browser. आगे चलते हैं, आगे कह रहा है हमें which field dot O R G is organise related to. अब देखो कुछ पर्टिकुलर होते हैं जो आपको पता होना चाहिए। ओ आर जी ऑर्गेनाइजेशन के लिए यूज में आता है, एजुकेशन के लिए dot E D U use में आता है, ठीक है, नॉन कॉमर्शियल या फिर कॉमर्शियल के लिए डॉट कॉम यूज में आता है, ठीक है। इंडिया की कोई साइट है तो लास्ट में I N आ जाएगा, यू के की साइट है तो लास्ट में यू के आ जाएगा, और कोई कॉमन साइट है जो कि हर कंट्री में काम करेगी तो उसके आगे कॉम आ जाएगा। समझ में आ रही है बात? तो ये थोड़ा सा याद रख लो, अगर ऑर्गेनाइजेशन की है तो ओ आर जी आ जाएगा, एजुकेशन की है तो ई डी यू आ जाएगा, कॉमर्शियल है तो डॉट कॉम आ जाएगा, इंडिया की है तो डॉट इन आ जाएगा। तो जितनी भी, और अगर गवर्नमेंट साइट है तो डॉट जी ओ वी आ जाएगा। तो जितनी भी गवर्नमेंट साइट होगी वो ये इंडियन होंगी, ये कॉमर्शियल होंगी, ये तो ये कुछ डॉट वाले फॉर्म याद रख लो, ये आपके लिए थोड़ी ज़रूरी है और इंपॉर्टेंट भी है। Dot com is related to commercial organisation, या फिर क्या बोल सकते हैं इसको हम, कॉमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन के लिए ये काम में आता है डॉट कॉम। नेक्स्ट आते हैं, internet what was started in India. Internet कब स्टार्ट हुआ था इंडिया में? पंद्रह अगस्त स्वतंत्रता के दिन, fifteen August August of nineteen ninety five, उन्नीस पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पचानवे में इंटरनेट स्टार्ट हुआ था इंडिया के अंदर। यहाँ तक मेरे हिसाब से आपको बात क्लियर होनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। What is the use what is used in computer for communication purpose. Communication purpose के लिए computer में किसका इस्तेमाल किया जाता है? तो कम्युनिकेशन पर्पस के लिए मॉडेम का इस्तेमाल किया जाता है computer के अंदर। किसका इस्तेमाल किया जाता है? मॉडेम का, क्योंकि यही है जो एनालॉग, हमारे एनालॉग को डिजिटल में कन्वर्ट करता है, ठीक है। और सॉफ्टवेयर भी कह सकते हैं, लेकिन सॉफ्टवेयर का काम कम्युनिकेशन का नहीं होता। सॉफ्टवेयर का काम क्या होता है? यूजर इंटरफेस का काम होता है इसका, ठीक है। computer के इंटरफेस को यूजर के इंटरफेस के साथ मैच कराना होता है, और उसकी कोडिंग के लिए कौन काम में आती है? लैंग्वेज काम में आती है। लेकिन computer से कम्युनिकेशन के पर्पज में कौन काम में आता है? मॉडेम काम में आता है। नेक्स्ट आते हैं एफ टी आई, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मैं आपको बता देता हूँ। F T F T P क्या होता है? फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है। ये क्या होता है? File transfer protocol, F T P होता है। क्या काम करता है? ये फाइल को ट्रांसफर करने का काम करता है। जब भी आपको कोई फाइल ट्रांसफर करनी होती है तो यू आर एल पे अगर आप एफ टी पी लिखते हैं या एफ टी पी की कोई साइट ओपन करते हैं या कोई भी यू आर एल ऐसा जो एफ टी पी शो करता है उसको लिखते हैं, तो उसके थ्रू आप फाइल ट्रांसफर कर सकते हो। हम एक तो लिखते हैं एच टी टी पी, ठीक है, एक हम लिखते हैं एफ टी पी। तो ये दो अलग अलग चीजें, फाइल ट्रांसफर के लिए एफ टी पी काम आता है और यूनिवर्सल ट्रांसफर के लिए ये काम में आता है, ठीक है। बात समझ में आ रही है? एच टी टी पी generally हम लिखते हैं, लेकिन कोई भी फाइल ट्रांसफर करनी है तो एफ टी पी लिखेंगे, file transfer protocol. Next question पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, an address that starts from W W W is related to. किससे रिलेट होगा? बहुत आसान है, वेबसाइट से रिलेट होगा, डेफिनेट सी बात है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, dash is selling और buying of goods and services through internet. क्या है जो सेलिंग और बाइंग ऑफ गुड्स करता है थ्रू सर्विस थ्रू इंटरनेट? ये ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी आप कोई चीज़ खरीद रहे हो या फिर बेच रहे हो, ऑफ गुड्स मतलब चीज़ें, कोई भी चीज़ और सर्विसेज इंटरनेट के थ्रू, जैसे फ्लिपकार्ट करता है आपके साथ, जैसे आप करते हो अमेजोन के साथ, तो ये ध्यान रखना, Paytm के साथ, ये सब क्या हैं? ये ई कॉमर्स साइटें हैं। कॉमर्शियल पॉइंट ऑफ व्यू का यूज इंटरनेट पे करना, इनको क्या बोलते हैं? ई कॉमर्स साइट्स बोलते हैं इनको हम, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, address of a website is called as. Website के एड्रेस को क्या कहा जाता है? यू आर एल कहा जाता है। वेबसाइट के एड्रेस को क्या कहा जाता है? यू आर एल। की भैया मुझे ये वेबसाइट खोलनी है तो उसका यू आर एल मुझे बता दो, मैं खोल लूंगा, वो एड्रेस है उसका। नेक्स्ट uh, क्वेश्चन है हमारे पास में, which of the following uses to send a data of of one computer to the further another computer. कोई भी डेटा को एक computer से दूसरे computer में भेजने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? टेलीग्राफ का नहीं किया, फैक्स का। एक computer से दूसरे computer में भेजने के लिए मॉडेम का इस्तेमाल। Which of the following uses to send the data, क्या भेजने के लिए? डेटा। एक computer में डेटा है, तार तार के थ्रू जाएगा, लेकिन तार के थ्रू अगर उसको भेजना है तो तार एनालॉग फॉर्म में लेके जाएगा, ये डिजिटल फॉर्म में है तो कन्वर्ट और डी कन्वर्ट तो करना पड़ेगा ना, तो मॉड्यूलेट और डीमॉड्यूलेट भी करना पड़ेगा, तो किसका यूज होगा? मॉडेम का। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, internet service is provided in India through. Internet service किसके थ्रू प्रोवाइड की जाती है इंडिया के अंदर? तो इंडिया के अंदर इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर कौन है? एम टी एन एल भी है, वी एस एन एल भी है, ठीक है। ये दोनों ही इंटरनेट प्रोवाइडर हैं हमारे यहाँ पे, डब्ल्यू एल एल नहीं है, ठीक है। ये दोनों ही क्या है हमारे यहाँ पे? इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर हैं। आगे चलते हैं, फुल नेम ऑफ मॉडेम, तो मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर, क्या नाम होगा इसका? मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर होगा कि मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेशन होगा? तो इसका आंसर मेरे हिसाब से क्या होना चाहिए? मॉड्यूलेटर और demodulator. Full name of email, electronic mail बोलते हैं ना ईमेल को, I think ये तो मेरे को बताने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। ईमेल की फुल फॉर्म क्या होती है? Electronic mail. Full form of internet, तो इंटरनेट की फुल फॉर्म क्या होती है? इंटरनेट की फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल नेटवर्क। क्या होती है? International network. क्यों? क्योंकि ये ऑल ओवर the world अपने एरिया को कवर करती है। नेक्स्ट आते हैं, a device which sends data by telephone. Device कौन सी है जो टेलीफोन के थ्रू डेटा सेंड करती है? रिपीटेशन है। क्या है ये? रिपीटेशन है, मतलब क्या है ये? मॉडेम है। क्या है? Modem. Next question, dash is called information highway. किसको इंफॉर्मेशन हाईवे कहा जाता है? तो इंफॉर्मेशन हाईवे इंटरनेट को कहा जाता है, क्योंकि इससे ज्यादा इंफॉर्मेशन कहीं नहीं हो सकती। हाईवे पे जितने ट्रक चलते हैं उतनी ही इंफॉर्मेशन इंटरनेट पे होती है। बात समझ में आ रही है? चलिए, उससे भी कहीं ज्यादा।
Inventor of email, email का इन्वेंशन किसने किया था, कौन है ईमेल का इन्वेंटर? तो ईमेल का इन्वेंटर है हमारे पास में वर्ल्ड वाइड वेब। ये शायद मेरे हिसाब से वर्ल्ड वाइड वेब, कौन है ईमेल का इन्वेंटर? वर्ल्ड वर्किंग वेब नहीं, वर्ल्ड वाइड वेब आंसर आएगा इसका। इसका आंसर क्या होगा? World wide web. किसने किया था? सॉरी, हमने शायद क्वेश्चन गलत पढ़ लिया है। हाँ yes, inventor of email, sorry inventor of email कौन है हमारे पास में? तो इन्वेंटर ऑफ ईमेल कौन है हमारे पास में? रे टॉमलिंसन। कौन है इन्वेंटर ऑफ ईमेल हमारे पास में? रे टॉमलिंसन। किसने किया था ईमेल का इन्वेंशन? तो ईमेल का इन्वेंशन किया था रे टॉमलिंसन ने। ठीक है, next, full form of W W W. तो डब्ल्यू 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 की फुल फॉर्म क्या है? World wide web. ठीक है, ये दो क्वेश्चन मिक्स हो गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, इन्वेंटर ऑफ डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू। अच्छा, अब डब्ल्यू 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 के इन्वेंटर कौन है? तो डब्ल्यू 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 के इन्वेंटर हैं Tim Berners Lee. Tim Berners Lee ने डब्ल्यू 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 सबसे पहले बनाया था। ठीक है, तो टिम बर्नर्स ली ने डब्ल्यू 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 बनाया। ईमेल का इन्वेंशन किसने किया? रे टॉमलिंसन ने किया। बिल गेट्स कौन है आपको पता होगा, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। चलिए फिर आगे, याहू, गूगल और एम एस एन ये क्या है? याहू, गूगल और एम एस एन ये क्या हैं? तो ये तीनों की तीनों क्या हैं? इंटरनेट साइट्स हैं, या फिर आप याहू और गूगल को तो सर्च इंजन भी कह सकते हो। क्या भी है ये? सर्च इंजन भी हैं। Which of the following is not term term of information technology? कौन सा ऐसा है जो कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का टर्म नहीं है? तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का टर्म साइबर स्पेस भी है, अपलोड भी है, मॉडेम भी है, पर लाइट स्टोरेज नहीं है। यहां तक बात क्लियर है सबको? चलिए अगला आते हैं question, question number forty four. Question number forty four कह रहा है spam is related to. Spam किससे रिलेट करता है? तो आपको बताया था अभी मैंने कुछ देर पहले, computer से रिलेट कर रहा है। और अगर यहाँ ईमेल का ऑप्शन होता या फिर मेल का ऑप्शन होता तो आप क्या करते? ईमेल करते। लेकिन स्पैम अभी किससे रिलेट करता है? computer से। और computer से कौन भी रिलेट करता है? बग भी रिलेट करता है computer से। ठीक है, एरर को बग कहते हैं ना। और स्पैम किससे रिलेट करता है? computer से रिलेट करता है। Next question, which of the following is not defined in information technology? अभी अभी बताया था मॉडेम करता है, ठीक है। कौन कौन नहीं करता, कौन सा नहीं करता, I think उसने ये पूछा है। तो यहाँ कौन नहीं करता, देखो लॉगिन भी करता है, मॉडेम भी करता है, पासवर्ड, ये तीनों जरूरी है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए, ये जरूरी नहीं है। ठीक है, ऐसा हमने कुछ भी नहीं सुना आज तक। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है the first computer virus seen in India. पहला computer वायरस कौन था, था जो हमने इंडिया में सबसे पहले देखा था? तो देखो इंडिया में सबसे पहले देखे जाने वाला वायरस जो है, ये करंट अफेयर का क्वेश्चन हो गया।
देखो ये जो सारे सॉफ्टवेयर हैं, मैकबग हुआ, माइकल एंजल हुआ, ये सब हुआ, ये सब हमें देखे होंगे जरूर हो सकता है, लेकिन मेरे को ये पता नहीं है कि इनमें कौन सा था, तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि फर्स्ट computer वायरस कौन सा था जो इंडिया में देखा गया था। इसके बारे में मुझे कोई आइडिया नहीं है, तो मुझे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में देख के बताइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। When internet is used to send a message then this facility is called. क्या बोलेंगे? When internet is used to send a message then this facility को क्या कहा जाता है? जब इंटरनेट के थ्रू हमें कोई भी इंफॉर्मेशन भेजनी होती है तो इसे ईमेल कहा जाता है। क्या कहते हैं? ईमेल कहते हैं इसको हम। Which of the following is not a computer virus? इनमें से कौन सा computer वायरस नहीं है? तो देखो कौन सा computer वायरस नहीं है, ये computer वायरस है मोंकी, ठीक है। चेंज बैंक जो है ये भी एक computer वायरस, पुराने computer वायरसेस है, ठीक है। ये भी एक computer वायरस है, केवल एक ये जो है ये computer वायरस नहीं है, बाकी सारे की सारे क्या है, computer वायरस हैं। चलिए नेक्स्ट आते हैं। In dash Michelangelo virus was subject to think in world. World में पहली बार माइकल एंजेलो कब आया था? ये वायरस का जो नाम है ये कब आया था? तो ये आया था नाइनटीन नाइंटी थ्री के अंदर पहली बार वर्ल्ड में आया था, ठीक है। इंडिया में पहली बार कौन सा आया था ये आप मुझे देख के बताएंगे। और माइकल एंजेलो जो था ये पहली बार कब आया था? नाइनटीन नाइंटी थ्री में आया था। और आज का लास्ट क्वेश्चन करते हैं। Password enabled user users to, passwords enabled users to, password enable क्या करता है यूजर को, क्या अनेबल करेगा? Return confidential sorry return confidentiality of files. क्या करेगा? Retain confidentiality of files. Sorry sorry fumble हो रहा है, please. Retain confidentiality of file, ठीक है। पासवर्ड्स अनेबल्स यूजर टू, क्या अनेबल करता है कि उसकी जो फाइल की जो सिक्योरिटी है वो क्या रहे, मेंटेन रहे। उसका काम कौन करता है? पासवर्ड। तो पासवर्ड अनेबल क्या करता है यूजर को, रिटेन करता है कॉन्फिडेंशियलिटी ऑफ फाइल की, जो हमने फाइल अपने पास रखी है वो सेफ रहे, उसके लिए हम किसका यूज करते हैं, पासवर्ड का यूज करते हैं। यहां तक आपको मेरे हिसाब से बात क्लियर हो गई होगी। आज के लिए इतना ही, बाकी बचे हुए क्वेश्चन हम अपने नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। Thank you so much. Please अगर वीडियो वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Have a nice day. Thank you so much.